Hello friends, Jyoti making में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सभी को sweater का डिजाइन बताने वाली हूँ, जो दो सिलाइयों का डिजाइन है। दो सिलाई में बहुत ही खूबसूरत सा ये डिजाइन बन के कंप्लीट हो जाता है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये पतली वाली डिजाइन है। जिस प्रोजेक्ट में आप पतला डिजाइन देना चाहते हैं, जालीदार डिजाइन देना चाहते हैं, उसमें ये अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा सा ये डिजाइन है और ये बहुत ही आसान तरीके से बन भी जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं ये खूबसूरत और प्यारा सा डिजाइन बनाना। दोस्तों, यदि आप सभी को मेरे बताने का तरीका और डिजाइन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। यदि कोई नए हैं चैनल पर और पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन दबाइए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। और यदि ऐसे ऐसे ही डिजाइन देखना चाहते हैं तो मैं बहुत सारे डिजाइन डाल चुकी हूँ, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए ये खूबसूरत और प्यारा सा डिजाइन मैं बताना स्टार्टिंग करती हूँ।
एक सिलाई पर यहाँ मैं कुछ फंदे इस तरीके से डाल दी हूँ और फंदे डालने के बाद मैं एक सिलाई बना ली हूँ। उसके बाद मैं यहाँ स्टार्टिंग कर रही हूँ। यदि आप बॉर्डर के बाद डालना चाहते हैं ये डिज़ाइन तो आप ये सीधी साइड से स्टार्टिंग करें। यहाँ मैं बॉर्डर नहीं डाली हूँ, ऐसे ही एक सिलाई पर फंदा डाल दी हूँ और एक सिलाई में ऐसे उल्टा करके मैं बना ली हूँ। और ये सीधी साइड है तो सीधी साइड से मैं ये डिजाइनिंग स्टार्टिंग करती हूँ। यहाँ क्या करना है, साइड वाले फंदे को आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, नहीं तो इसे सीधा बना लीजिए या कुछ उल्टा बना लीजिए, साइड में पड़ता है, आप इसे अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कर सकते हैं। तो ये साइड वाला फंदा है, इसे मैं ऐसे ही निकाल लेती हूँ। उसके बाद क्या करना है, इस तरीके से सिलाई में फंदे को डालना है और तीन बार धागा को लपेटना है, एक, दो और ये तीन। ये तीन बार यहाँ मैं धागा को लपेट दी हूँ। फिर यहाँ क्या करना है, यहाँ धागा को लपेटती हूँ, एक, दो और ये तीन। ये तीन बार यहाँ मैं धागा को लपेट ली हूँ। दोस्तों, जब भी आप ये डिजाइन बनाएं तो मोटी सिलाई पर बनाएं और मोटा जो है ऊन वो ले लीजिए। तो ये मोटी सिलाई से बनता है तो काफ़ी ही सुंदर लगता है। ये दस नंबर की सिलाई से यहाँ मैं बना रही हूँ और ये देखिए, ये मैं यहाँ दस नंबर की सिलाई से बना रही हूँ। इसी तरीके से सारे फंदे में तीन बार ऐसे करके धागा को लपेटना है। तो यहाँ मैं तीन बार धागा को लपेट ली हूँ। इसी तरीके से सीधा बनाना है, एक, दो और ये तीन। ये तीन बार यहाँ मैं धागा को लपेट ली हूँ।
ये पूरी रो सीधी साइड से इसी तरीके से कंप्लीट करना है। और रॉन्ग साइड से सेकेंड सिलाई में आप सभी को बताऊंगी सेकेंड सिलाई में क्या करना है। दोस्तों ये बहुत ही आसान सा ये डिजाइन है, आप इससे शॉल बना सकते हैं, मफलर बना सकते हैं। ये अक्सर जीन्स पर जो लड़कियां बंडी पहनती है वो बहुत ही खूबसूरत लगता है, तो आप ये बंडी भी बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा ये बंडी लगता है। इस डिजाइन में आप बनाकर एक बार ट्राई कीजिए और बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही सुंदर सा लगता है। ये हर फंदे में क्या करना है, इस तरीके से सिलाई को डालना है और तीन बार धागा लपेटना है, एक दो और ये तीन, तीन बार धागा लपेट लेना। फिर इसी तरीके से सिलाई को डालना है, एक दो और ये तीन, ये तीन बार इसी तरीके से पूरी रो कंप्लीट कर लेना है सीधी साइड से। तो ये मैं पूरी रो इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। और यहाँ मैं साइड वाले फंदे पे आ चुकी हूँ, तो साइड वाले फंदे को ऐसे ही सीधा बना लेना है, इसमें तीन बार धागा नहीं लपेटना है। ये सीधी साइड से पूरी सिलाई मैं यहाँ कंप्लीट कर चुकी हूँ। उल्टी साइड से क्या करना है, ये साइड वाले फंदे जो हैं, ये साइड वाले फंदे जो हैं इसे ऐसे ही निकाल लेना है। उसके बाद क्या करना है, पांच फंदे को खोल लेना है, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये देखिए यहाँ मैं ये साइड वाले फंदे जो हैं इसे भी लूज ही रखना है। पांच फंदे को मैं खोल चुकी हूँ। इसके बाद इस सिलाई पर क्या करना है, पांचों फंदे को इस तरीके से डाल देना है। तो ये मैं पांचों फंदे को यहाँ डाल दी हूँ। उसके बाद ये धागा जो है इसको पीछे कर लेना है। ये मैं पीछे यहाँ कर ली हूँ। और ये पांच फंदे जो मैं यहाँ खोली थी, ये पांचों फंदे में पीछे से सिलाई को डालना है। तो ये मैं पीछे से डाल दी हूँ और एक फंदा यहाँ निकाल चुकी हूँ। तो ये एक फंदा निकल चुका है। फिर धागा को आगे करना है। उसके बाद फिर पांचों फंदे में डालकर यहाँ दो फंदा बन चुका, तो यहाँ तीन फंदा बन चुका है। फिर धागा को आगे करना है और पांचों फंदे में डाल लेना है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ मैं पांच फंदे में डाली थी और पांच फंदा यहाँ बन चुका है। एक दो तीन चार और ये पाँच, ये पांच फंदा बन चुका है। अब इसे छोड़ देना है। फिर पांच फंदे को खोल लेना है। एक दो तीन चार और ये पाँच, ये पांच फंदे को यहाँ मैं खोल ली हूँ। उसके बाद इस तरीके से सिलाई को डालना है।
ये पांचों फंदे पर यहाँ मैं डाल दी हूँ और पीछे से होते हुए सिलाई को डालना है और निकाल लेना है। ये एक फंदा निकल चुका, फिर धागा को आगे करना है, फिर ऐसे करके फंदा डालना है। तो ये तीन फंदा हो चुका, फिर धागा आगे और ये ऐसे करके डालना है। तो दो फंदा और बन चुका। तो यहाँ पांच फंदे मैं डाली थी और पांच फंदा बन चुका है। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये पांच फंदे में मैं डाली थी और पांच फंदा बन चुका। पांच फंदे को खोल लेना है। दो, तीन, चार और ये पाँच। ये पांच फंदे को मैं यहाँ खोल ली हूँ। इस तरीके से सिलाई पर डाल देना है और पीछे साइड से पांचों फंदे में डालना है और एक फंदा ये निकल चुका, फिर धागा आगे, फिर यहाँ निकाल चुकी, यह तीन फंदा हो चुका, फिर धागा आगे और फिर पांच फंदा हो चुका। पांच फंदे मैं यहाँ डाली थी और पांच फंदे हो चुके हैं। ये देखिए, one one two three four five, ये पांच फंदे हो चुके हैं। अब इसे छोड़ देना है। उल्टी साइड से पूरी सिलाई इसी तरीके से कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैं राइट साइड आ चुकी हूँ सीधी साइड से और ये कितना सुंदर ये डिजाइन बन चुका है। अब क्या करना है, थर्ड सिलाई में आ चुकी हूँ। थर्ड सिलाई में साइड वाले फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है। पांचों फंदे एक ही जगह है तो पांचों फंदे को अलग करके इसे सीधा बना लेना है। तो इस तरीके से यहाँ मैं इसे सीधा बना लेती हूँ। ये ओनली दो सिलाई में ही ये डिजाइन बन जाता है। उसके बाद आप दो सिलाई सीधा उल्टा इसी तरीके से बना सकते हैं। ये ओनली दो सिलाई का ही ये डिजाइन है। तो ये सीधी साइड है। सीधी साइड से मैं पूरी रो को इसी तरीके से सीधा बना के कंप्लीट कर लेती हूँ और उल्टी साइड से मैं टोटल फंदे को इसी तरीके से उल्टा बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं पांचवी सिलाई और सेकेंड डिजाइन बना के आप सभी को मैं दिखाती हूँ। तो ये मैं यहाँ दो सिलाई पहले कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैं यहाँ एक डिजाइन यहाँ बना के कंप्लीट कर चुकी हूँ और सीधी साइड से आ चुकी हूँ। कितना ही प्यारा सा ये जाली वाला डिजाइन बन के तैयार हो चुका है और ये कितना सुंदर रिंग की तरह ये गोल गोल डिजाइन लगता है, काफ़ी ही खूबसूरत लगता है। इसे बच्चों के sweater में बहुत ही सुंदर सा लगता है। तो चलिए सेकेंड डिजाइन भी आप सभी को बना के दिखा रही हूँ। इसी तरीके से ये दो सिलाई जो मैं फर्स्ट बार आप सभी को दिखाई थी, वही दो सिलाई को बार बार रिपीट करते जाना है।
एक फंदे साइड में है तो इसे मैं ऐसे ही सीधा बना लेती हूँ, नहीं तो आप इसे ऐसे भी निकाल सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, वन टू और ये थ्री, यानी टोटल फंदे पर तीन तीन बार करके लपेट लेना है धागा को। तो ये मैं तीन बार करके इसी तरीके से सीधी साइड से लपेट लेती हूँ। ये ए टू जेड फंदे में डालना है। तो ये टोटल फंदे में मैं तीन तीन बार करके लपेट लेती हूँ धागा। उसके बाद मैं सेकेंड सिलाई आप सभी को दिखाती हूँ। ये दो सिलाई का ओनली डिजाइन है और दो सिलाई में ही ये बन के कंप्लीट हो जाता है। उसी दो सिलाई को बार बार रिपीट कर सिलाई रॉन्ग साइड से आ चुकी हूँ।
सेकेंड
फर्स्ट फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है और पांच फंदे को इस तरीके से खोल लेना है। दो तीन चार और ये पाँच। ये पांच फंदे को यहाँ मैं खोल ली हूँ। ये साइड वाला जो फंदा है इसे भी लूज ही रखना है, सुकड़ेगा नहीं और बहुत खूबसूरत सा लगेगा। ये पांच फंदे को यहाँ मैं खोल दी हूँ और पीछे से होते हुए पांचों फंदे में सिलाई को डालना है और सबसे पहले एक फंदा यहाँ निकाल लेना है। ये साइड वाला फंदा है और एक फंदा निकाल लेना है और धागा को आगे करना है। फिर यहाँ एक फंदा और एक ये सब तीन फंदा हो चुका। फिर धागा आगे और दो दो फंदे और बना लेना है। तो ये पांच फंदे हो चुके और पूरे फन सिलाई को और पूरी सिलाई को इसी तरीके से करना है। पांच फंदे खोल लेना है और इस तरीके से इस फंदे सिलाई पर ले लेना है सारे फंदे को। इसे सारे फंदे में सिलाई डालकर पांच फंदे बना लेने हैं। दोस्तों ये इसी तरीके से बार बार रिपीट किया जाता है और बहुत ही खूबसूरत सा ये डिजाइन बन के कंप्लीट हो जाता है। ये मैं पूरी रो इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं पुनः आप सभी को दिखाती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स यहाँ मैं दो डिजाइन बना के आप सभी को मैं दिखाई हूँ। यहाँ मैं राइट साइड भी कंप्लीट कर ली, उसके बाद मैं दो सिलाई सीधा उल्टा बना ली हूँ। डिजाइन में यहाँ टोटल चार सिलाइयाँ बन जाती है और ऐसे ही तो ये दो सिलाई में ही ये डिजाइन बन जाता है। उसके बाद दो सिलाई सीधा उल्टा बनाना पड़ता है। तो ऐसे समझिए कि ये चार सिलाइयों में बन जाता है। और यहाँ मैं टोटल शुरू से लेकर के अभी तक मैं यहाँ आठ सिलाई आप सभी को बना के दिखाई हूँ। और ये आठ सिलाइयों में ये दो डिजाइन बन के कंप्लीट हो चुका है और कितना ही प्यारा सा ये डिजाइन लग रहा है देखने में, ये काफ़ी ही सुंदर लगता है अंगूठे की तरह। दोस्तों यदि आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरे ये बताने का तरीका आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और यदि कोई नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।